अक्सर लोग पूछते हैं Stopper कितना Stopper है, पाँच है कि सात है कि नौ है। मेरे इस harmonium में नाइन Stopper है, चार चार आठ एक नौ। Stopper का काम क्या है वो समझना है। बड़ा वाला जो Stopper है इसका काम है कि ये अगर हम Stopper नहीं खोलेंगे तो harmonium नहीं बजेगा। बड़ा वाला Stopper क्या करता है, यहाँ होल रहता है, ये जो हम भांति, इसको भांति बोलते हैं, यहाँ से हवा देते हैं तो अगर हम ओपन नहीं करेंगे तो यहाँ गेट नहीं खुलेगा, गेट नहीं खुलेगा यहाँ पे तो वो हवा आएगा नहीं ऊपर, हवा ऊपर नहीं आएगा तो इस रीड को हवा थ्रो नहीं करेगा, थ्रो नहीं करेगा तो अगर हम की दबाएंगे तो यहाँ से हवा ऊपर आएगा नहीं, ये रीड वाइब्रेट करेगा नहीं तो आवाज़ नहीं आएगा। यही साइंस होता है। तो जो Stopper का काम है उसका बस यही है कि वो गेट को ओपन करता है जहाँ से हवा थ्रो करे, ताकि हम ये की बजाएं तो वो जो रीड है वाइब्रेट करे और आवाज़ है वो समझना है। ये जो छोटा वाला Stopper है ना, इन सभी Stopper पे एक नोट, जैसे हम ये की बजाते हैं ना, हर एक पांच छोटा Stopper है, इसमें पांच की को ट्यून किया गया है। वो इसलिए किया गया कि हम लोग जो तानपुरा यूज़ करते हैं, सा पा बजता है, तो ये हमारा इंडियन इंस्ट्रूमेंट नहीं है, इन्हें भी एक रेफरेंस पॉइंट चाहिए होता है कि एक ऐसा नोट जो हमेशा बजते रहे हमारे स्केल में। तो उस तरीके से पांच नोट को जनरली यहाँ है G sharp, A sharp, C sharp, D sharp, F sharp, ऐसे ट्यून किया गया है। लेकिन जी के जी शार्प के जगह जी भी रहता है, जी ए सी डी ई, इस तरीके से, या ई एफ, अपने हिसाब से लोग छोटे वाले Stopper को ट्यून करके रखते हैं। Generally G sharp, A sharp, C sharp, D sharp, F sharp रहता है। तो ये छोटे वाले का काम है, बस यही काम है इसका कि एक ट्यून रहेगा। जैसे अगर हम छोटा वाला कोई हम एक ऑन करें तो बिना बजाए एक टोन इसमें से आवाज़ आते रहती है, दूसरा बजाएं तो अपने आप देखिए ये बज रहा है ए शार्प, तो इस ढंग से होता है। इसका तानपुरा का ये काम करता है कि कोई एक नोट बजते रहे, क्योंकि ये जो harmonium है इंडियन इंस्ट्रूमेंट नहीं है, तो क्या है कि नोट एक फिक्स रखा जाता था ताकि उसके रेफरेंस पे हम बजा सके अपने स्केल में। जैसे सा और पा हम लोग तानपुरा में रखते हैं, तो अगर तानपुरा नहीं है तो ये छोटे वाले नोट में से पा या सा को बजा करके हम लोग स्टैंडिंग नोट्स का इस्तेमाल करते थे, इसलिए वो छोटा वाला Stopper है।
तो जब भी हम harmonium बजाने बैठते हैं तो छोटे वाले Stoppers को ऑफ रखते हैं और सिर्फ बड़े वाले Stopper को ऑन रखते हैं।
अगर हार्मोनीयम पे रियाज करते वक्त धोखा से कोई छोटा वाला स्टॉपर अगर ऑन रह गया तो वो खुद से आवाज़ आने लगेगा। तो हमें ध्यान रखना है कि सिर्फ बड़ा वाला स्टॉपर he on रखना है रियाज करने के वक्त।
तो नंबर ऑफ स्टॉपर से हार्मोनीयम के साउंड पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये जो सवाल करते हैं कि अगर सात स्टॉपर है तो ख़राब हार्मोनीयम, नाइन स्टॉपर है तो अच्छा हार्मोनीयम, ये सोच बहुत गलत है। हार्मोनीयम की आवाज़ इम्पॉर्टेंट होती है। अगर आवाज़ अच्छा नहीं है तो ये जो रिटन स्पेसिफिकेशन है, स्टॉपर कितना, कपलर है कि नहीं, ये सभी कोई काम नहीं आता। तो सही आदमी के साथ जा कर के सही हार्मोनीयम लेना चाहिए। अगर आप कोलकाता स्टाइल हार्मोनीयम लेना चाहते हैं, जो एक सही हार्मोनीयम हो, सही आवाज़ हो, अगर आप बिगनर हैं, आपको समझ नहीं आ रही है कि कैसे हार्मोनीयम लेंगे, तो मेरा ये व्हाट्सएप नंबर है, मैं हार्मोनीयम की सारी डिटेल आपको दूंगा और कोलकाता स्टाइल हार्मोनीयम आपको सही ढंग से मिल सके उसमें मैं हेल्प भी करूंगा।